महादेव हमारी पूजा से इतने आनंदित हुए इतने प्रभावित हुए कि निसंदे उन्हें तक पुरुष समुदाय की पूजा विदी सबसे अधिक प्रिय है नहीं नहीं देवराज आप महादेव की प्रसनजा देख पातें जब हमने उनका अभिशेख किया था दुग्द की नदिया बहादी थी और आप देखेगा इशान समुदाय की विदी ही उनकी पूजा अर्चना के लिए सरुसे गोशित की जाएगी महादेव को भस्म से अधिक प्रियक कुछ भी नहीं इसलिए हमेशा वो भस्म रमाय रहते हैं और हमने भी कोई कमी नहीं छोड़िये हैं उनको भस्म से विबूशित करने में महादेव तो एक बेल पत्र से खीचे चले आते हैं ये बात जगविदित है बेल पत्र उन्हें सबसे अधिक लिया है और देव समुदाई ने तो उनकी पूजा में उत्तम से भी सरोतम बेल पत्र का प्रयोग किया है मुझे विश्वास है महादेव को जितनी प्रसनता हमारी पूजा से हुई उतनी प्रसनता किसी और की पुजा से नहीं हुई होगी शांत हो जाईए सब स्पष्ठ हो जाएगा महादेव को आने तो दीजिये शमा कीजेगा महादेव आपकी पुजा आरम भी करने वाला था कि मेरी द्रिश्टी इन दोनों पर पड़ी तंढ़कने के लिए वस्तर नहीं थे इस बालक ने कबसे आहार ग्रहन नहीं किया आपको अर्पित करने के लिए मैं जो भी लाया था मैंने इने समर्पित कर दिया किन्तो आप नहीं ने जो कुछ भी अर्पित किया वो मुझे ही अर्पित हुआ है नारायन यही तो है मेरी सच्ची उपासना संसार से दीनता, भूख और हिंसा को दूर करना वेदभाव भी हिंसा ही किसी का अनादर भी हिंसा है मेरी सच्ची उपासना है, मेरे समाज पे शानती और हिंसा किस्था बना निर्वलों की सेवा और उनका सत्का है नारायन आपने मेरे सभी भक्तों के लिए मेरी पूझा की सरवुत्तम विदी प्रस्तुत करती है और यही विधी मुझे सबसे प्रीव है दुग्द अर्पित करना यदि वक्त के मन को दुग्द की भादी निर्मलना बनाए तो यह व्यर्थ है यह अर्पन व्यर्थ है क्योंकि संसार में नजाने कितने ही शिशों केवल इस भूग से अकाल मृत्यों को प्राप्त हो रहें ऐसे में दुग्द अर्पित करने का उचित स्थान मेरा विक्रह नहीं अभी तो वो शिशों है जो निरा शिर्थ है और उपिक्षित है जब तक इस संसार में कोई भी शिशों भूगा है समझ लो कि मैं भूगा और मेरी शुधा तभी शान्त होगी जब उस निरा शिर्थ शिशों को आहार मिलेगा जब तक इस संसार में कोई भी जीव व्यतित है समझ लो कि मैं व्यतित हो जब तक संसार में अन्याय और भेद भावर है ये समझ लोक में प्रती पल बीड़े दो संसार की शान्ति में ही मेरे मन की शान्ति पंच महाबूतों का महावाग है जब जल द्वारा मेरे अभी शेक्स जीवन दाए जल की अब मानना नहीं होती है क्या ये जल का सरोत्तम उपियोग है क्या श्रध्धा और विश्वास को प्रकट करने के जल का अरपन वर्यापत है क्या निर्जर पूजा करने से मैं मन की भावनाओं को मात्व नहीं दोगा जल आत्मा की सजीवनी है अजंक्य मनुश्व जीव जनतू जल के आभाव में चीवित रहने के लिए विवश रहते है न जाने कितने व्यत्ती जल की एक बून के लिए तिरशित रहते है ऐसे में जब नदी की भांती जल मुझ पर अरपित किया जाए मुझे पीरा होती है जल शरीर का संचालक करें यदि मेरे भक्ते से जीवन सुरक्षाहे द्वार पित करेंगे मैं तब भी मद्द होट होगा पेल पत्र मुझे अती प्रिया है ये मेरा संताप हरते है ददूरा मुझे प्रिया है ये मुझे शान्ती दिता है कि तू यदि संसार शान्ती का युद्ध शेत्र बना रहेगा मेरे स्वजनों के बीच सरे महा युद्ध छिड़ा रहेगा तो मात्र ददूरा और पेल पत्र अर्पित करने से मेरे मन को शान्ती कैसे मिल जाएगे मेरी पूजा संपन्न कैसे हो जाएगे उपासना में यदि मेरे जैसे हो जाने का भाव है तो मेरी सच्ची उपासना है यदि उपासना का भाव मेरे लोग और मेरे समीब आने की कामना है तो सची पासना